जब भी आप लैपटॉप या डेस्कटॉप खरीदने जाते हो तो आपने कई बार HDD या SSD के बारे में सुना होगा। सो ये बेसिकली होते क्या हैं, इनके एडवांटेजेस क्या हैं, इनके डिसएडवांटेजेस क्या हैं, इन सारी चीज़ों का आज इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ। क्या हाल है दोस्तों, मेरा नाम ADP, you guys are watching Review Sheview and I hope you guys are doing absolutely fine in this quarantine. So without any further ado, let's just dive into the video. तो जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा था, जब भी आप लैपटॉप खरीदने जाते हो या डेस्कटॉप खरीदने जाते हो, आपने कई बार सुना होगा HDD या SSD। सो ये क्या होते हैं, पूरी वीडियो एंड तक देखना, क्योंकि इस वीडियो के बाद आपको एक क्लियर कट आइडिया हो जाएगा इन दोनों चीज़ों के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं HDD के बारे में, मतलब हार्ड ड्राइव। हार्ड ड्राइव सबसे पहले इंट्रोड्यूस करवाया था IBM ने 1956 या 57 के आसपास। तब से लेके आज तक हम इसको यूज़ कर रहे हैं। डेफिनेटली उसमें काफ़ी सारी advancement हुई हैं, बट स्टिल ये काफ़ी पुरानी technology है। सो बेसिकली ये एक हार्ड डिस्क होती है, बट बहुत सारे फिजिकल कंपोनेंट्स के साथ, ठीक है। तो हार्ड ड्राइव वाली जो technology है उसमें क्या होता है, एक रोटेटर हेड होता है या रोटेटिंग हेड होता है, बहुत सारे मैग्नेटिक टेप्स होते हैं एंड बहुत सारे लेयर्स होते हैं। उन लेयर्स में आपका सारा डेटा है वो स्टोर होता है। अब आपके हार्ड ड्राइव की जो भी स्पेसिफिकेशंस होगी, मतलब कितने आरपीएम होगी उसकी, उस आरपीएम पे डिपेंड करता है कि जो रोटेटिंग हेड है वो कितनी फास्ट घूमेगा, लाइक 5400 आरपीएम्स या फिर 7200 आरपीएम्स। अब वो रोटेटिंग हेड अपने आरपीएम पे घूम घूम के जितने भी लेयर्स हैं या प्लेट्स हैं आप बोल सकते हो, उन प्लेट्स पे जो भी डेटा है उसको एक्सेस करता है। अब क्योंकि इसमें बहुत सारे फिजिकल कंपोनेंट्स होते हैं, जैसा कि रोटेटिंग हेड, मैग्नेटिक टेप्स, तो जो डेटा है वो आपको थोड़े लेट में मिलता है as compare to SSD. And क्योंकि इसमें फिजिकल कंपोनेंट्स होते हैं तो इनका जो साइज़ होता है वो भी थोड़ा बड़ा होता है एंड थोड़ा बल्कि होता है as compare to SSD। ये शॉक प्रूफ नहीं होता क्योंकि इसमें फिजिकल कंपोनेंट्स होते हैं, तो गलती से मान लो आपकी जो हार्ड ड्राइव है वो आपके हाथों से गिर गई तो उसके करप्ट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। या फिर आपका जो लैपटॉप है जिसके अंदर हार्ड ड्राइव है वो अगर लैपटॉप गिर गया आपके हाथों से तो जो हार्ड ड्राइव है उसके करप्ट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, वो फेल हो सकती है। तो दोस्तों ये थे इसके कुछ डिसएडवांटेजेस। पहली चीज़ थी काफ़ी पुरानी technology है, थोड़ा स्लो काम करती है SSD से, थोड़े बल्कि होती है एंड करप्ट होने के चांसेस हाई रहते हैं जब भी ये गिर जाता है। लेकिन इसके कुछ एडवांटेजेस भी हैं। पहला एडवांटेज ये है कि ये काफ़ी सस्ते होते हैं कंपेयर टू SSD। दूसरा एडवांटेज ये है कि ईजिली अवेलेबल होते हैं। एंड तीसरा एडवांटेज ये है कि काफ़ी बड़े कैपेसिटी में आपको मिलती है, मतलब one T B, two T B, five T B, ten T B etcetera. तो दोस्तों ये हो गई HDD की बात। अब बात करते हैं SSD के बारे में, जो कि नई technology है एंड अभी काफ़ी सारे लैपटॉप्स में आपको देखने को मिल जाती है, स्पेशली अगर आप एप्पल के लैपटॉप्स यूज़ करते हो। तो SSD का जैसे कि मैं फुल फॉर्म बता चुका हूँ, होता है सॉलिड स्टेट डिस्क। ये बेसिकली एक फ्लैश मेमोरी रहती है, मतलब अ चंक ऑफ मेमोरी, इसमें कोई भी फिजिकल कंपोनेंट नहीं रहता है। लाइक ईंट आपने देखी होगी, वैसे ही, लेकिन ये ईंट से काफ़ी ज़्यादा हल्की होती है और काफ़ी ज़्यादा छोटी भी। अब जो SSD होती है, क्योंकि उसमें फिजिकल कंपोनेंट्स नहीं है लाइक रोटेटिंग हेड या मैग्नेटिक टेप्स या फिर प्लेट्स, तो बेसिकली ये जो SSD है काफ़ी ज़्यादा कम एनर्जी को यूज़ करती है अनलाइक HDD। एंड उसके बाद ये काफ़ी छोटी भी होती है और ये काफ़ी हल्की भी होती है। एंड क्योंकि इसका साइज़ भी छोटा रहता है, इसमें कोई फिजिकल कंपोनेंट्स भी नहीं रहते, तो ये बहुत ज़्यादा फास्ट काम करती है कंपेयर टू HDD। एंड क्योंकि इसमें कोई भी फिजिकल कंपोनेंट नहीं होता है तो ये शॉक प्रूफ या शॉक रेजिस्टेंट भी हो जाता है। मतलब अगर जैसे आपके हाथ से SSD गलती से गिर गई या एक लैपटॉप गिर गया जिसके अंदर SSD है, तो ये करप्ट नहीं होती है और ये फेल भी नहीं होती है। तो दोस्तों ये थे इसके फ़ायदे, लेकिन इसके डिसएडवांटेजेस भी हैं। पहला डिसएडवांटेज ये है कि ये बहुत महंगे होते हैं। दूसरा डिसएडवांटेज ये है कि आपको कैपेसिटी काफ़ी कम मिलती है, like one eighty G B, two fifty six G B, five hundred twelve G B और वन टी बी भी बहुत मुश्किल से मिलता है। उससे ज़्यादा बड़े मिल जाएंगे बट उनका प्राइस बहुत ज़्यादा रहेगा, मतलब बहुत ज़्यादा कॉस्टली होते हैं। उसके बाद तीसरा डिसएडवांटेज ये है कि इनकी जो लाइफ स्पैन है वो कम रहती है देन HDD। अब आप पूछोगे, अभी तो आपने बोला कि ये शॉक प्रूफ रहते हैं, शॉक रेजिस्टेंट रहते हैं, तो कैसे इनकी लाइफ स्पैन कम हो जाती है? देखो, वो एक्सीडेंट होने वाले केस में बच जाता है, लेकिन जनरली आपके हार्ड डिस्क के साथ एक्सीडेंट्स तो नहीं होते हैं। सो आपका बेसिक काम क्या रहता है, राइट करना एंड रीड करना। तो जब आप बार बार राइट एंड रीड करवाते हो तो जो SSD है उसकी लाइफ कम हो जाती है। एंड क्योंकि ये महंगे आते हैं और इनकी लाइफ स्पैन भी इतनी ज़्यादा नहीं है, तो जनरली ये नॉर्मल कंप्यूटर्स में यूज़ करना इतना ज़्यादा रिकमेंडेड नहीं रहता है। लेकिन इन सारी चीज़ों को दूर करने के लिए अभी हम नई technology यूज़ कर रहे हैं जिसका नाम है S S H D, solid state hard drive. अब उसमें होता है कि जो भी लैपटॉप है या फिर डेस्कटॉप है उसमें कुछ जी बी आपकी SSD में रहती हैं एंड कुछ जी बी HDD में रहती हैं। लाइक two fifty six G B आपको सॉलिड स्टेट डिस्क की मिल जाएंगी एंड वन टी बी आपको हार्ड ड्राइव की मिल जाएगी। सो, उस two fifty six G B में आपकी सिस्टम की फाइल्स रहती हैं, सिस्टम के प्रोग्राम्स रहते हैं, लाइक आपका ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया या ऑपरेटिंग सिस्टम से जुड़े जितने भी प्रोग्राम्स हैं। सो, जब भी आप अपने कंप्यूटर को या फिर लैपटॉप को यूज़ करोगे वो काफ़ी फास्ट काम करेगी। तो ये एक बहुत ही बेहतरीन तरीका है अपने कंप्यूटर को फास्ट रखने का। एंड आप में से बहुत सारे लोग जब ये सोचते हो कि अपने कंप्यूटर को कैसे ज़्यादा फास्ट किया जाए, तो आप सिंपली जाके एक SSD खरीद लोगे एंड उसके अंदर आपका ऑपरेटिंग सिस्टम एंड उससे रिलेटेड जितने भी प्रोग्राम्स हैं वो डाल दोगे तो आपका कंप्यूटर अपने आप काफ़ी तेज़ हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे कुछ एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस एंड कुछ informations regarding SSD and HDD। I hope आप लोगों को काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन इस वीडियो से मिली होगी। सो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, शेयर ज़रूर कर देना एंड अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो कमेंट करना बिल्कुल ना भूलना। एंड आप अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए हो तो सब्सक्राइब किए बिना कहीं मत जाना, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियोस के साथ आता रहता हूँ। सो मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में। Until then, over and out.